तो दोस्तों लेकर आगया हूँ आपके लिए टॉप थ्री बेस्ट मिवर ट्वाइल थीम की एक और न्यूव स्पेसल वीडियो और इस तरह की वीडियो हम बात करते हैं काफी कूल अमेजिंग थीम्स के बारे में तो अगर आपको चाहिए हो बिंडोज वाला बूट है अपने मोवाइल का चेंज करना चाहते हो तो इस वीडियो को आप पूरा देखते रहे हैं इस वीडियो का लाइक टार्गेट मैं रखा है हंडेड आई होप कि आप इसे आसानी से कंप्लीट करा देंगे दोस्तों मैं हूँ अनुच और आप देख रहे हैं डिजिटल चैनल को और बैल आइकन को भी प्रेस कर लिजिए ताकि आपको मिल सके हैं मेरी वीडियो के अपडेट सबसे पहले तो दोस्तों इस लिस्ट मैं जो फ़श्ट तीम है उसका नाम है बेट रोट 12.5 और यहाँ पर जो डिजयनर है उसका नाम है कॉस्टेंट इनुट तो एक तो इसका जो वाल पिपर आप देख सकते हैं काफी इस स्टाइलिस सब वाल पिपर है इसके साथ में आपको काफी स् एंटर में देखने को मिलेंगे जो कि इस थीम को काफी सूट करते हैं नौट वीकेशन पनल भी आपको काफी अच्छा से देखने को मिल जाता है इसके विलावा दोस्तों बात करें डायल पैट लुक की एक काफी अच्छी बात है कि यहाँ पर डार्क मोड का सपूर्ट देखने को मिलता है तो डार्क मोड ओन होने के बाद आपका वाल पिपर थोड़ा सा डार्क हो जाएगा और अगर आप यहाँ पर डायल पैड या सेटिंग वाले यूई में जाएगे तो वहाँ पर भी आपका चेंज हो जाएगा लुक और यह जैसा कि मैंने वगदाय कि डार्क मोड को सपूर्ट करती है तो यह इस थीम का एक काफी अच्छा प्लस पॉइंट है अगर यहाँ पर बात करें हम आइकन पैक की से ऑप्सन मिल जाते हैं तो यह कुछ लुक आपको इस थीम के अंदर देखने हो मिलता है अब इस लिस्ट की जो सेकंड थीम इसका नाम है वेटरो 12.5 डिजानर का नाम है कॉस्टेंटिनो और यह थीम स्टोर पर आपको मिल जाएगी या फिर तो आप इस थीम के नाम से सर्च कर सकते हैं या डिजानर के नाम से भी सर्च कर सकते हैं इसका भी वाल पेपर जो है वो मुझे काफी पसंद आया इसके लावा टॉप पर काफी अच्छी सी क्लॉप पिचिट मिल जाती है और यहां अगर हम बात करें control center की तो यहां पर control center one of the best है देख पा रहे होंगे काफी glowing है यहां पर जो tiles struggles दिये गए हैं काफी अच्छे हैं brightness slider आपको pink color का देखने हो मिल जाता है तो काफी अच्छा लगा है मुझे यह control center notification panel की बात करें तो iOS style का notification panel देखने हो मिल जाता है अब यहां पर dial pad की बात कर लें तो यह कुछ look मिलता है आपको dial pad का यह theme भी dark mode को support करते है यह कुछ look आप चो देख पर पा रहे हैं वो है यहां पर dark mode के अंदर clock widget में भी animation है साथ में इसका जो icon pack है यह भी आपको काफी पसंद आएगा जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे काफी अच्छा icon pack भी इस theme के अंदर देखने हो मिल जाता है अब यहां पर lock screen की बात करें तो lock screen for home screen जैसा wallpaper बॉटम में केरोजल camera जैसे option दिये गए है तो यह कुछ look मिलता है आपको इस theme के अंदर अब इस list में जो एक last theme है वो काफी दमदार theme है इसका नाम है fluent UI minimal PA designer का नाम है promote foyal और इनकी theme काफी ज़्यादा मैंने इसके उपर वीडियो बनाए है अगर आप नहीं देखे हैं तो आप चाकर के देख लेजे तो एक तो home screen का जो wallpaper है आप देख पा रहे होगी काफी beautiful सा wallpaper आपको देखने हो मिल जाता है clock widget भी काफी stylish सी आपको iOS style में देखने हो मिल जाती है इसके अलावा यहाँ पर जो control center का look है यह भी आप देख पा रहे होगी काफी beautiful सा pink और यहाँ purple, yellow इस तरह के tiles toggle दिये गए हैं और काफी बलब एक नया ही आपको look आपके control center में देखने हो मिल जाता है नौट भी किसन पहले की बात करें तो वो भी आपको काफी अच्छा सा देखने हो मिल जाता है और यहाँ पर जो इसके आप चलते हैं इसके dial pad में तो dial pad का look इस तरह से देखने हो मिल जाता है यह theme भी dark mode को support करती है और यह जो look देख पा रहे होंगे dark mode का है तो setting में जाएंगे तो setting में आपको यहाँ पर जो default look है वही देखने हो मिलेगा इसके icon pack की बात करने तो icon pack आपको one of the best देखने हो मिल जाता है काफी पसंद आएंगे आपको इसके icon तो यह कुछ look मिलता है आपको home screen पर आप चलते हैं इसकी lock screen पर तो lock screen का wall paper तो काफी मस्त सा आपको देखने हो मिल जाएगा bottom में आपका flash light camera जैसे option मिल जाते हैं इसके लाबा आप यहाँ पर देख पारे होंगे काफी glow-y जो एक artistic look वाल वाल पिपर है और इसके आप charging animation की बात करें तो यहाँ पर आपको green color का यहाँ पर charging जो bubble type के और green type का bottom में effect देखने हो मिलता है साथ में इसका boot animation है वो भी मैं आपको check करा देता हूँ तो इसमें आपको windows वाला boot animation देखने होंगे मिलता है windows वाली आपको यहाँ पर sound भी सुनाई देगी जब भी आपका mobile boot होगा तो दोस्तों यहाँ पर यह कुछ थी themes और इन theme में से अगर कोई भी theme अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को like share जरूर कर दीजे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह के amazing interesting वीडियो लेके आता रहता हूँ झाल हुआ हुआ